अलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो हम आपको यह बताने जारों की कैसे आप अपने OPPO F25 Pro Android में आप अपने mobile phone की camera की problem को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं अगर आपके mobile phone का camera अगर काम नहीं कर रहा है तो आज के इस वीडियो हम आपको डिटेल में जान करी देने वालों तो चलिए आप वीडियो का में स्टार्ट कर लेते हैं इसे आपको नीचे की साइड ना सबसे नीचे यह option मिलता restore default इसे आपको टैप करना है तो यहां पर आपका एक पेज आता है इसमां को रिष्टोर डिफॉल्ट का यह option दुबारा टैप करना है तो आप दुबारा टैप करने तो इससे आपके phone की जो camera की setting हो रिसेट हो जाए आपका यह पेज आगा camera का app info का पेज इसमें आपको नीचे storage का यह option आपको टैप करना है storage अब देखे इसके अंदर आपको नीचे clear catch का यह option करना है सिरफ clear catch तो आपका यह catch के सामनेल अडिटा zero हो जाता है अब देखे अगला काम आपको करना है अपने mobile phone में आपको यह file का app मिलता यह blue color का file gap ऐसे open करना है इसमें आपको जो है रहना अंदर की side में नीचे की side यह apps का यह option tap करना है अगले page में सब से उफ़रे system app पर टाप करना है इस वाले page में Android system पर टाप करना है तो आपका यह पीज आगा इसमें storage का option टाप करना है तो आपका यहाला page आगा इसम आपको तब करना है जब मेरे बता हुए पिछले process काम नहीं करते हैं तब आपको phone को reset करना है Otherwise नहीं करना है फोन को reset करने के लिए phone का सैटिंग का पेजे ओपन करिये सैटिंग के इस page में सबसे में search बार पे टाप करना है यहाँ पर सबसे उपर सर्च बार में reset आपको लिखना है, ठीक है, reset आप लिखेंगे तो नीचे की साइट आपको एक option मिलता है, erase all data, factory reset का, factory reset का यह option टैप करना है, तो आपको yellow page आगा, इसमें आपको erase all data का यह option आपको टैप करना है, इससे आपका phone जाना reset हो जाएगा, और आपके mobile phone का जो camera में problem आ रही है, problem आपकी solve हो जाएगी, लेकिन phone को reset करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है, पहली बात ही ध्यान रखने है, आपके phone में जितना भी data, सारा data, आप किसी भी दूसरे phone में transfer कर लिजे, या आप अपने phone के data का backup ले लिजे, दूसरी बात ही